नमस्कार। प्रिय मित्रों, मैं गंगाराम और आज हम बात करेंगे यंत्र के विषय में। दोस्तों, sri yantra है, महाकाली यंत्र है, हनुमत यंत्र है, ये किस प्रकार से काम करते हैं और क्या आज के जीवन में साल 2021 में इस आधुनिकता के युग में भी ये हमारे किसी काम के हैं? क्या यंत्र वास्तव में काम करते हैं और काम करते हैं तो इनके निर्माण की विधि क्या है? इन सभी विषयों पर आज मैं विस्तार पूर्वक चर्चा करूंगा। दोस्तों, यंत्र का सीधा मतलब है जो आपके काम को 10 या 20 गुना तक आसान कर दे। मान लिया आपको 50 किलोमीटर कहीं जाना है यात्रा में, आपका टारगेट है 50 किलोमीटर। अब आप पैदल जाएंगे तो आपको टाइम बहुत लगेगा, पूरा दिन आपका लग जाएगा, ऊर्जा बहुत आपको लगेगी। लेकिन आपके साथ में एक साइकिल है, आपके पास में एक साइकिल है, तो आपका समय लगभग लगभग 4 गुना कम लगेगा, ऊर्जा 4 गुनी कम लगेगी। अब आपके पास में थोड़ा एडवांस यंत्र है, आपके पास में एक मोटरसाइकिल है, ये भी तो यंत्र है, तो आपको 10 गुना तक कम टाइम लगेगा। और आपके पास में और ज़्यादा एडवांस यंत्र है, BMW है या कोई अच्छी गाड़ी है, मर्सिडीज है आपके पास, तो आपका समय और ऊर्जा और ज़्यादा बच जाएगी। इसी प्रकार आपको किसी से बात करनी है, वह आदमी 100 किलोमीटर में है, तो मोबाइल भी तो एक यंत्र है, मोबाइल एक यंत्र है। ये कैमरे के माध्यम से मैं अपनी बात आप तक पहुंचा रहा हूं, यह भी एक यंत्र है। आवाज़ बहुत अच्छी नहीं आती, लेकिन इसके माध्यम से आवाज़ बहुत क्लियर आ रही है, तो यह भी एक यंत्र है। अब एक सेकंड में आप वहां संपर्क कर सकते हैं मोबाइल से, जहां आपको संपर्क करने में लगते पूरे के पूरे 2 महीने, उतनी दूर जाना, पैदल चलना, यात्राएं। तो समय और ऊर्जा की बचत, बहुत कठिन काम को बहुत आसानी से जो करने में आपकी मदद करे, उसे कहते हैं यंत्र। तो दोस्तों, अब बात करते हैं यंत्र निर्माण की विधि पर। लेकिन उससे पहले आपसे निवेदन करेंगे, यदि आपकी बात आज कुछ समझ में आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और दोस्तों, हमारे यहाँ से सभी प्रकार के रत्नों की अंगूठी बनाकर देश विदेश में भेजी जाती है और आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। ज्योतिष दिखाने के लिए, हस्तरेखा दिखाने के लिए भी आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर, व्हाट्सअप नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो चलिए विषय में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, आपने हनुमत यंत्र या किसी भी देवता का यंत्र देखा होगा। उस यंत्र में बहुत सारी आड़ी टेढ़ी लाइनें, बहुत सारे अंक लिखे रहते हैं। ये क्या है? What is this? यह उस देवता का कोड है और जो उस देवता से संपर्क करने के लिए, उसकी शक्ति प्राप्त करने के लिए या देवता का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए आप सैकड़ों सैकड़ों वर्ष तक, तो आजकल कलयुग में नहीं होता, लेकिन 2 वर्ष, 5 वर्ष, 10 वर्ष तक घोर तपस्या करते हो, व्रत करते हो, उपवास करते हो, तब आपको कहीं जा कर के कुछ शक्ति मिलती है। अब यदि आपके पास में उस देवता का सटीक यंत्र आपने निर्माण कर लिया और उसको धारण कर लिया, तो जिस प्रकार 20 किलोमीटर पैदल चलने में बहुत टाइम लगता है, लेकिन BMW से जल्दी से आप चले जाएंगे। तो यंत्र यदि उस देवता का आपके गले में है तो उसकी शक्तियों को आप 50 या 100 गुना कम टाइम में वहाँ से संबंधित हो पाएंगे, एक्सेप्ट कर पाएंगे। बहुत आसान सी बात है। अब बात कर लेते हैं यंत्र निर्माण की विधि पर। दोस्तों, यह बड़ा पेचीदा है, बहुत टिपिकल है, यह बड़ा कठिन काम है। जिस देवता का यंत्र निर्माण करना हो उस देवता की साधना विधि का संपूर्ण ज्ञान साधक को होना चाहिए, उस देवता का ही साधक होना चाहिए। मान लीजिए किसी को महाकाली यंत्र का निर्माण कर, करना है तो महाकाली यंत्र का निर्माण करने वाला व्यक्ति महाकाली का गंभीर साधक होना चाहिए। महाकाली के मंत्रों का उसको ज्ञान होना चाहिए, नॉलेज होनी चाहिए, साधना विधि का पता होना चाहिए, तभी वह महाकाली यंत्र का निर्माण सफलतापूर्वक कर पाएगा। मान लिया कोई हनुमत यंत्र निर्माण आपसे कराना चाहता है या आप स्वयं करना चाहते हो, तो इसमें कंडीशन यह है कि हनुमान जी आपके इष्ट देवता होने चाहिए, यानी कि आप हनुमान जी के साधक हों, यह आवश्यक है। साथ ही साथ में आपकी विद्वत्ता में, आपकी जानकारी में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। साथ ही साथ में आपको उस विषय का संपूर्ण ज्ञान होना चाहिए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं यंत्र निर्माण के कुछ महत्वपूर्ण पहलुओं पर। मान लिया आपको एक मोबाइल बनाना है, बहुत आसान सी बात है। तो मोबाइल का जो इंटरनल प्रोसेस है, इसकी जो प्राण सत्ता है मोबाइल की, जिसमें अंदर का सिस्टम है, उसको बिल्कुल सटीक और सही होना चाहिए, उसकी आपको जानकारी होनी चाहिए। इसका कवर कैसा है, इसका ग्लास कैसा है, इसकी बनावट कैसी है, डेकोरेशन कैसी है, उसमें बहुत डीपली नहीं जाना है। ठीक इसी प्रकार जब आप किसी यंत्र का निर्माण करें तो उसकी प्राण प्रतिष्ठा, उसके मंत्र, उसका न्यास, उसका जप, देवता का पूजन, उन चीज़ों में आपको महारत हासिल होनी चाहिए। आप लीजेंड होने चाहिए उस काम के, आपको गंभीर जानकारी उस चीज़ की होनी चाहिए। ठीक है। बाकी आप कपड़े कैसे पहनते हैं, आपका लाइफ स्टाइल क्या है, उसका बहुत ज़्यादा फ़र्क वहाँ पर नहीं पड़ेगा। आपको इंटरनली जो नॉलेज है उसका फ़र्क उस पर पड़ेगा। तो यंत्र निर्माण करते समय व्यक्ति को उस देवता का साधक होना परम आवश्यक है जिस देवता का आप यंत्र निर्माण कर रहे हैं। दोस्तों, यंत्र निर्माण में यथासंभव जाप, फिर हवन, देव पूजन, दैनिक रूप से कम से कम किसी भी मंत्र का सवा लाख जप आवश्यक है, तभी वह मंत्र जागृत होता है और उस मंत्र की सूक्ष्म सत्ता उस यंत्र में प्रतिष्ठित की जाती है लॉन्ग टाइम के लिए। और फिर उस यंत्र को जो व्यक्ति धारण करता है वह देवता के संपर्क में डायरेक्ट आ जाता है और फिर यंत्र को धारण करने के पश्चात उस व्यक्ति को कहीं ना कहीं देवता का नियमित रूप से भी दो मिनट, एक मिनट या सप्ताह में एक बार या महीने में एक बार या साल में दो बार जैसे भी हो सके उस देवता की साधना, उपासना, भोग बलि कुछ ना कुछ कम ज़्यादा करते रहने चाहिए। तो दोस्तों, आज मैंने यंत्र निर्माण पर यंत्र क्या है, यंत्र किस प्रकार काम करते हैं, वो जो यंत्रों के अंदर आड़ी टेढ़ी रेखाएं और पाँच छः आठ वो अंक लिखे रहते हैं, वो सीधा मतलब है देवता का आ, कोड। जब एक ज़िले से दूसरे ज़िले में फ़ोन लगाते हैं तो वो डालते हैं ना, उसका कोड डालते हैं पहले, हैं क्या बोलते हैं उसको, जीरो एक सौ इकतीस इस तरह से डालते हैं। फिर आगे जो पीएनटी फ़ोन थे, आजकल तो मोबाइल है, जैसे इंडिया का है प्लस नाइन वन, पाकिस्तान का है प्लस नाइन टू, इसी प्रकार हर देवता के अपने अपने कोड हैं। तो दोस्तों, यंत्र निर्माण को लेकर के आज छोड़ थोड़ी सी बातचीत मैंने आपको की और मुझे लगता है कि बहुत सकारात्मक जानकारी आपको इससे मिलेगी और जल्दी ही मिलेंगे किसी ऐसी ही शानदार जानकारी के साथ निकट भविष्य में भी। तब तक के लिए नमस्कार।